Hello everyone, good morning. स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज बात करते हैं बड़े बुजुर्गों द्वारा बताई गई ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें जो कि सेहत से संबंधित हैं। तो इसके लिए अपना कीमती समय निकालिए, ज़रूर पढ़िए। तो इसमें नंबर फर्स्ट जो टिप्स है फ्रेंड्स, वो है खट्टे फलों को लेके, क्योंकि विंटर सीजन चल रहा है, इस समय खट्टे फल सबसे ज़्यादा होते हैं, जैसे कि नींबू हो गया, संतरा हो गया, हम खटाई वगैरह भी बनाते हैं ना, तो इसी को लेके एक सुंदर सा टिप्स है। तो खासकर नींबू को लेके, तो सुबह उठकर नींबू पानी ज़रूर पिएं, क्योंकि नींबू में विटामिन सी होता है जो कि स्किन को चमक प्रदान करता है। तो अगर आपको स्किन से रिलेटेड जैसे डल स्किन हो जाती है ना, चमक चाहिए स्किन में, तो आप खट्टे फल खाइए। अब विंटर सीजन में खट्टे फल तो इसलिए से मिल जाते हैं, तो खट्टे फलों का सेवन कीजिए और खासकर नींबू पानी ज़रूर पिए। नेक्स्ट है, हमेशा आठ से दस गिलास पानी ज़रूर पीना चाहिए। इससे शरीर में पानी की कमी नहीं होती है, जिससे दिन भर सर दर्द, चक्कर आना जैसी प्रॉब्लम भी नहीं होती है। तो हमें जितना ज़्यादा हो सके पानी ज़रूर पीना चाहिए, खासकर आठ दस गिलास तो ज़रूर पीना चाहिए, क्योंकि दिन भर काफ़ी थकान लग जाती है। थकान की वजह से कभी-कभी काम भी ज़्यादा हो जाता है, तो उसकी वजह से सर दर्द भी होता है। तो ये सारी प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप पानी पीते रहेंगे। नेक्स्ट है, अपने खाने में छिलके वाली दाल ज़रूर शामिल करें, इससे कोलेस्ट्रॉल हमेशा घटा हुआ रहता है। कोलेस्ट्रॉल ना बढ़े शरीर में, इसके लिए आप छिलके वाली दाल का सेवन कीजिए, क्योंकि छिलके वाली जो दाल होती है वो कोलेस्ट्रॉल को घटा देती है। नेक्स्ट है, अगर बच्चे दुबले पतले हैं तो खाने में पनीर ज़रूर शामिल करें, क्योंकि इसमें प्रोटीन प्रचुर मात्रा में होता है, जो कि शरीर के विकास के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो बच्चे दुबले पतले हो फ्रेंड, तो पनीर को शामिल कीजिए खाने में, क्योंकि पनीर ही एक ऐसी डिश है जिसमें प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में होता है और ये शरीर के विकास के लिए, बच्चों के विकास के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो इसलिए पनीर ज़रूर खिलाइए। पनीर से रिलेटेड जितनी भी डिशेस होती है बना के खिलाइए बच्चों को, तो इससे बच्चे दुबले पतले नहीं रहेंगे। नेक्स्ट है, हाई बीपी की प्रॉब्लम होने पर सुबह खाली पेट किशमिश ज़रूर खाएं। इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि किशमिश में फाइबर, प्रोटीन प्रचुर मात्रा में होता है। तो खाली पेट किशमिश ज़रूर खाना चाहिए फ्रेंड्स, इससे शरीर को काफ़ी फ़ायदा मिलता है और इसमें फाइबर और पोटेशियम भी बहुत होता है, तो इसलिए भी हमें किशमिश ज़रूर खाना चाहिए और हाई बीपी के प्रॉब्लम से भी बचे रहोगे। नेक्स्ट है, बदलते मौसम के असर से बचने के लिए दिन के खाने में पुदीने की चटनी ज़रूर शामिल करें।
तो पुदीने की चटनी बनाइए और दिन के खाने में ज़रूर शामिल करिए, क्योंकि मौसम बदलता है तो तबीयत भी ख़राब होती है। तो बदलते मौसम के असर से बचने के लिए, यानी कि मौसम के अकॉर्डिंग हमारी तबीयत ख़राब ना हो, तो इसके लिए दिन के खाने में पुदीने की चटनी ज़रूर शामिल करनी चाहिए। नेक्स्ट, डेंगू बुखार होने पर शरीर में काफ़ी कमज़ोरी आ जाती है और इसका जो मुख्य कारण होता है वो होता है शरीर में प्लेट्स का कम होना। तो शरीर में प्लेट्स कम ना हो डेंगू बुखार में, इसके लिए हमें कीवी फल का सेवन करना चाहिए, क्योंकि कीवी ही एक ऐसा फल है जो शरीर में प्लेट्स की प्लेट्स को बहुत तेज़ी से बढ़ाता है। तो कीवी फल का सेवन कीजिए फ्रेंड्स और डेंगू बुखार में स्वस्थ रहिए, इससे प्लेट्स बहुत जल्दी बढ़ती हैं। तो ये थे फ्रेंड्स आज के टिप्स, आपको कैसे लगे कमेंट में बताना और कौन सा टिप्स ज़्यादा बेस्ट लगा ये भी बताइएगा। और आज की वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टिप्स के साथ।